सड़क तो बनी मगर पानी की निकासी न होने के कारण ग्रामवासी परेशान सड़क पर पानी भरे रहने से महले वासियों में काफी आक्रोश दिखाई दिया ग्रामप्रधान द्वारा सड़क का निर्मान तो कराया गया लेकिन घरों से निकल कर गंदा पानी सड़क पर जमा होने से महले वासियों को काफी परेशानी का सामना करना पर रहा है वोरत अलब है कि ब्लॉक दिलारी की ग्राम पंचायत सुल्तानपुर दोस्त के ग्रामिनों ने जिला अधिकारी को प्राथना पत्र देकर शिकायत की है कि कुछ दबंग व्यक्ती ने ग्राम प्रधान से जबरदस्ती हमारी नीजी जमीन पर नाली निर्मान करा कर सड़क का पानी निकालना चाहते हैं जबकि पहले से ही नक्षे में दूसरी तरफ को नाली है उसका निर्मान नहीं कराया जा रहा और दबंगी के बल पर जबरदस्ती हमारी नीजी जमीन पर नाली बनवाने का दबाव बनाया जा रहा है घरों का पानी निकल कर सड़क पर जमा हो गया है जिससे कई बीमारियां उत्पन हो सकती हैं देश महामारी के संकट से गुजर रहा है ऐसे में घरों का गंदा पानी जमा होने से कई बीमारी आ सकती है और बने मकानों को भी भारी नुकसान हो सकता है महलेवासियों का ये भी कहना है कि कई बार हम अधिकारियों से भी इसकी शिकायत कर चुके हैं लेकिन अभी तक कोई भी बात अमल में नहीं लाई गई है क्या नम आता ग्रेश सेंग शेंग में में नाला निकलना चाइएब भरब carry months you जिसक्स में बनाई और पानी आच शुका थमाम अड़िया अज़ली तव पानी कहा पानी को नेकलना चाहिए पानी जहां को मतलब यह नक्से में हुहां को निकाला जाये Northern नाली बूस में दूसरी तरफ को रहा दूसरी पहार की तरफ आप में शिकात की नहीं कहीं को a कई नेयुकर मुझेवे किया है ठीयम है लेकस बाक बतीय कोई आजबतन गतने है तो अब मैं क्या हो जाते हो मैं चाहता हो किम्तलब इस हाद नंगषे में आहिए को ऩृंती हैनाली है ऐनाली लेक पाल से बात कुए अविह लेक पाल मना कर गए और को नाली जा प्रफिन निकाइबी